नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जनसत्ता समाचार पत्र से संपादकीय डिक्टेशन लिखेंगे फाइव सेकंड्स में। रेडी हो जाइए। पश्चिम बंगाल में राजनीतिक दलों के बीच हिंसक टकराव पुरानी प्रवृत्ति है। वहाँ सत्ता पक्ष अपने प्रतिद्वंद्वी राजनेताओं के खिलाफ बदले की भावना से कार्रवाई करने से नहीं हिचकता। ममता बनर्जी की सरकार भी इस मामले में अलग नहीं मानी जा सकती। पहले कम्युनिस्ट पार्टियों और कांग्रेस के बीच मुख्य रूप से मुकाबला हुआ करता था। अब वह तृणमूल कांग्रेस और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच स्थानांतरित हो गया है। जब से तृणमूल कांग्रेस दोबारा सत्ता में आई है और भाजपा को बुरी पराजय का सामना करना पड़ा है, तब से दोनों दलों के कार्यकर्ताओं और नेताओं के बीच तल्खी कुछ अधिक बढ़ गई है। पिछले विधानसभा चुनाव के वक्त तृणमूल कांग्रेस के बहुत सारे नेता भाजपा में चले गए थे, पर चुनाव नतीजों के बाद उनमें से अधिकतर वापस लौट आए। इसी से स्पष्ट हो गया था कि वहाँ के नेताओं में सत्ता पक्ष की बदले की कार्रवाइयों का भय कितना काम करता है। जो पहले तृणमूल छोड़कर गए थे, उन्हें तब यही लगा था कि सरकार भाजपा की बनेगी और वे सुरक्षित रहेंगे, मगर नतीजे उसके उलट आए तो वे इसी भय से वापस लौट आए कि सत्ता पक्ष उन्हें परेशान कर सकता है। जो भाजपा में रह गए वे सत्ता पक्ष के निशाने पर हैं। विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद से ही तृणमूल छोड़कर भाजपा में चले गए और ममता बनर्जी को सीधे चुनौती देते आ रहे शुभेंदु अधिकारी के खिलाफ शिकंजे कसने शुरू हो गए थे। हालाँकि भ्रष्टाचार के मामले में अधिकारी के खिलाफ केंद्रीय जाँच एजेंसियाँ पहले से जाँच कर रही थी, मगर उनके भाजपा में शामिल होने के बाद वे ठहर गई थी। फिर पश्चिम बंगाल सरकार ने उनके खिलाफ मुकदमे दायर कराए। इसे लेकर अधिकारियों ने कोलकाता उच्च न्यायालय में निष्पक्ष जाँच की गुहार लगाई थी, मगर वहाँ से कोई सकारात्मक निर्देश न मिल पाने की वजह से उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्रालय को पत्र लिखकर गुहार लगाई कि पश्चिम बंगाल सरकार विपक्षी नेताओं के खिलाफ झूठे और मनगढ़ंत मुकदमे थोपकर परेशान कर रही है। इस पर गृह मंत्रालय ने पश्चिम बंगाल सरकार से रिपोर्ट तलब की है। हालाँकि केंद्र और पश्चिम बंगाल सरकार के बीच भी रिश्ते लगातार तनावपूर्ण बने रहते हैं। ममता बनर्जी केंद्र के हर फैसले को चुनौती देती दिखाई देती हैं, इसलिए वे गृह मंत्रालय के ताजा निर्देश पर कितना सकारात्मक रुख दिखाएँगी समझा जा सकता है। अगर गृह मंत्रालय इस मामले को तूल देगा तो वे उसे सियासी रंग देने से परहेज नहीं करेंगी। राजनीतिक दलों के बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा लोकतंत्र के हित में होती है, मगर अब इसका लोप होता देखा जा रहा है। सत्ता में आते ही राजनीतिक पार्टियाँ अपने प्रतिद्वंद्वी को प्रायः रंजिश और बदले की भावना से सबक सिखाने का प्रयास करती है। ममता बनर्जी इस मामले में कुछ अधिक आक्रामक रुख अपनाती हैं। वे तो अपने किसी कार्यकर्ता के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने पर खुद थाने तक में पहुँच जाती हैं। अगर उनके खिलाफ कोई व्यंग चित्र बनाता है तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ उनके कार्यकर्ताओं का खूनी संघर्ष अनेक मौकों पर देखा जा चुका है, जबकि एक राज्य की मुखिया होने के नाते उनसे संतुलित व्यवहार की अपेक्षा की जाती है। हालाँकि इस मामले में वे अकेली नहीं है, दूसरे राज्यों में भी यह प्रवृत्ति मौजूद है। खुद केंद्र सरकार भी ऐसे व्यवहार को लेकर लगातार सवालों के घेरे में बनी रहती है।
उम्मीद करता हूँ डिक्टेशन आपने बहुत अच्छा लिखा होगा। जो वर्ड्स आपसे छूट गए हैं, आउटलाइन सही नहीं बनी है, उनको ढूंढिए, उनके आउटलाइंस बनाइए, प्रैक्टिस करिए, ताकि भविष्य में जब वे शब्द आए तो आप उनको बहुत भली भांति बना पाएँ। दैट्स ऑल. चैनल में यदि आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिनके एग्जाम्स हो। That's all, thank you.